आरके सिंग सुखु मेमोरियल पब्लिक स्कूल उतरीजपुर संभु गन्जवनपुर में कच्छा दस्की समस्थ छात्र छात्राओं का स्वागत करता हूँ आज मैं आप लोगों को संस्कृत में ब्रिक्षा नाम चेतनत्यों के बारे में आपको बताने जाना हूँ अभी आपको भृगु वाज भृगु जी क्या कहें उसके बाद भरत्वाज वाज भरत्वाज जी क्या कहें फिर जो है ब्रिगु गाच ब्रिगु कहते हैं घनानान मपी ब्रिक्षानाम आकासो वस्ती न संसय है तेसाम पुष्प फल व्यक्तिर नित्यम समुप पात्यती इसमें आपको जो है ब्रिगु वाच ब्रिगु ने उत्तर दिया अन्वय आप देखें घनानाम अपी ब्रिक्षानाम आकासो वस्ती अत्र संसय है न स्ति तेसाम पुष्प फल व्यक्तिर नित्यम समुप पात्यती घनानाम अप ब्रिक्षानाम का की ठोस रूप होते हुए भी घनानानापी ठोस रूप होते हुए भी ब्रिक्षों में आकास तत्र अवस्त्य है इसमें संदेह नहीं घनानानाम अप ब्रिक्षानाम आकासो वस्ती न संसय है ठोस रूप होते हुए भी ब्रिक्षों में आकास तत्र अवस्त्य होता है इसमें संदेह नहीं क्योंकि तेसाम पुस्प फलव व्यक्तिर नित्यम समप पाजती क्योंकि उनकी फूल और फलों की उत्पत्य नित्य संदेह होती है उसमें फूल और फल क्या होते हैं लगते हैं उत्पन होते हैं क्योंकि चेतनता का एक है कि वन्स ब्रिद्धी में सहायक होते हैं तो उत्पत्य मित संभव होता है आकास्त जगाने का तार्परिया है कि आकास्तत के आभाव में फल और फूल उत्पन नहीं हो सकते फलों और फूलों में भी आकास्तत्त होता है और बिन्या आकास के उनका आश्तित्त ही नहीं है उस्मतो अगला इसलोग उस्मतो मलायते परणम त्वत्थलम पुस्पमेवचे मलायते सीर्यते चापी असपर सस्ते नात्रम विद्यती उस्मतो कहां उस्मतो मलायते अन्वा इसका आप देखें उस्णते परणम मलायते त्वत्थलम पुस्पमेवचे मलायते सीर्यते अप्चे तेन अध्र असपर से विद्यती अर्द है कि उस्मतो मलायते परण गर्मी के कारण ब्रिक्षों के पत्ते जो है वे मुर्जा जाते हैं जब अधिक गर्मी परती है तो उसके पत्ते भी जो है क्या हो जाते हैं मुर्जा जाते हैं प्रिख्षों के छाल फूल और फल भी जो है कुमला जाते हैं और कुमला जाते हैं और अंत में जो है इसमें जो है और बिखर जाते हैं कांकि छाल फल और फूल भी कुमला जाते हैं और बिखर जाते हैं इस कारण से जो है अस्पर्ष ते नात्र विज्यते इस कारण से ब्रिख्षों में अस्पर्ष होता है गर्म हवा के अस्पर्ष से ही ब्रिख्षों के पत्ते पुस्पाद जो है मोर्जा जाते हैं कांकि अत्र अस्पर्ष होने से जो है फिर इसको आप देख लें गर्मी के कारण उस्मतो मलायते प्राणडम गर्मी के कारण ब्रिख्ष के पत्ते जो है वे मोर्जा जाते हैं शाल, फलं, पुस्पम, नर्गहु से फलं, पुस्पम भी सीरिते शाल, फल और फूल भी कुमला जाते हैं मलायते सीरिते चापी, ख्यधाना पी और बिखर जाते हैं इस कारण से अस्पर्ष ते नात्रम बिद्ध ते इस कारण से ब्रिख्ष में अस्पर्ष होता है गर्म हवास के अस्पर्ष से ही ब्रिख्ष के पत्ते पुस्पाद जो है मोर्जा जाते हैं वागन यत्रस्य निमीजते स्क्त्य फलं चैर प्रस्तुत पंक्ति में प्रस्तुत इसलोप में भ्रियुजी काते हैं कि वाई वर नन्यमसी निन घौसेम फलं पुस्पम विसीरिते स्रोतेड ग्रेयंते सब्दस्तं स्माग छड़ शुड़ोंती पादपा इसमें भ्रिवग जी कहते हैं कि वायू कि वाग्नवस्न्यास्नि सवधे फलम पुस्पम्चा विशीरिते स्रोतेन सब्दा गुहते तसमात पादपा सुडवन्ती काकि वायू अग्नी निनि घवसे वायू अग्नी असिनि निर घवसे वायू अग्नी और बिजली की करक से वायू अग्नी और बिजली की करक से फल और फूल जो है विशीरिते फलम पुस्पम विशीरिते फल और फूल जो है वे बिखर जाते हैं स्रोतेन ग्रियते फल और फूल जो है विखर जाते हैं स्रोतेन ग्रियते स्रोत सब्द कान से ग्रान किया जाता है इसलिए सब्दस्तामं सुरूभन्ति पादपा इसलिए बिखच सुनते हैं या सिद्ध होता है इसलिए बिखच सुनते हैं या सिद्ध होता है अगला है बल्ली वेस्टेते ब्रिख्धम सर्वस्त चयो गच्छती निराजु उस्तेन मार्गो अस्तीं तस्मात पस्यन्द पाधपा ह। होता है लता बली वे स्टेंते बेल ब्रिक्ष को लपेट लेती हैं आप देखें कोई लता जब ब्रिक्ष पर चड़ जाते हैं पूरा ढख लेती हैं बेल जो है वह ब्रिक्ष को लपेट लेती हैं और चारों और फैल जाती हैं सर्वतस्ट गच्छती और चारों और फैल जात द्रिष्ट हीन पदार्थ का कोई मार्ग नहीं होता है इस कारण यह सिद्ध होता है कि ब्रिक्ष जो है पादपा पस्यंद पादपा ब्रिक्ष जो है देखते हैं अगला है पुष्पा पोड्या पोड्यास तथाम गंधैर धूपैस्त विविदे अपी अरोगा पुष्पितासंती तसमा जिग्रन्थी पादपा पुष्पा पोड्या पोड्यास तथाम ब्रिक्ष इसका यह है कि पोण्या पोण्य तता अन्वय देखें ब्रिक्ष पोण्या पोण्य तता गंधैर धूपय चे आरोगा पुस्पिता चे संती तस्मात पादपाज ग्रन्ती इतिसित्यती ब्रिक्ष जो है प्रास्तुति स्लोग में ब्रिक्ष जी कहते हैं कि ब्रिक्ष पोण्यों और अपोण्यों से तता अनेग प्रकार की गंधों और धूपों से रोग रहित और पुस्पित होते हैं रोग रहित और पुस्पित होते हैं पूण्या पुड़े सताम गंधर धूपैस्ट बिविदी रहपी रोगा पुस्पिता संती पूण्य ब्रिक्ष जो है पूण्यों और अपूण्यों से तता अनेग प्रकार की गंधों और धूपों से रोग रहित और पुस्पित होते ह इस कारण ब्रिक्ष सुमते हैं इस प्रकार से सिद्ध होता है अगरा है पादय सलिलम पानांच ब्यादी नाम चाफि दर्सनात ब्यादी प्रत्क्रिया प्रत्क्रिया त्वांच विद्यते रसनम दुरुमी पादय सलिलम पानांच ब्रिक्ष जो है का अपनी जड़ों के दौरा जल पीने के कारण और रोगों के दिखाई नव्यादी नाम चाफि दर्सनात और रोगों के दिखाई पढ़ने के कारण और रोगों का उपचार होने के कारण बिख्ष जो है स्वाद लेते हैं ब्याधित प्रत्क्रियांच बिज्जते रसनम दुरुमी स्वाद लेने में सामर्थ होते हैं अतह ये जो है बीमार बिख्षों में जैसे कोई बिख्ष सूख रहा है तो उसमें दवाद डालते हैं तो फिर हरा भरा हो जाता है और वे जो है अपनी जो है जड़ से पानी पीते हैं बिना स्वाद के दवा का प्रभाव को भी जो है नहीं हो सकता इसलिए कहां कि ब्रिक्ष अपनी जड़ों के द्वारा जल पीने के कारण और रोगों के दिखाई पढ़ने के कारण और रोगों का उपचार होने के कारण ब्रिक्ष में स्वाद लेने की सामर्थ होती है अगला है अब जो है अगला है वक्त त्रेण तोद्पल ना लेन यथोर्थ हम जल माद देत तथा पवन संयुक्तम पादय पिवन्त पादपा वक्त त्रोण काकी वक्त त्रेणोद पल ना लेन यथोर्थ हम जल माद देत इसमें जो है कि वक्त्रों नालेन यतोर लहें कि यथा उत्पन नालेन वक्त्रेण जलम उर्दों माजदेद तथा पाउनम संयुक्त पादपर पादय जलम पिवती जिस प्रकाद कहा कि वक्त्रेण रोत्पल नालेन यतोर लहें जिस प्रकाद कमल दंड से मुख के द्वारा जल उपर दिया जाता है उसी तरह से वाज से युप्त पेड अपने जड़ों से जल पीते हैं सुख दुख योस्ट ग्राण सिन्न यस्चे बिरहोडात जीवं पस्यामी ब्रिक्षारामं चैतन्यम नविद्यते सुख दुख योस्चे सुख दुख यो ग्राणात जीवं पस्यामी ब्रिक्षारामं चैतन्यम नविद्यते ब्रिक्ष के भी सुख और दुख का अनमान करने से कटे हुए के अंकुर आने से उसमें जीव देखता हूँ ब्रिक्ष भी जो है सुख दुख का अनभव करते हैं अनमान करने से कटे हुए के अंकुर आने से जेसे जहां कार देते हैं वहाँ तरल पजार खा जाता है आने से उसमें जीव देखता हूँ उनमें निर्गी उता नहीं है कहने कास है कि ब्रिक्ष भी जेतन है जड नहीं अगला है तेन तजल मादतम जरयत तो अगनि मारुती आहार परिणामान चे इसने हो ब्रिधिस की जानते तेन तजल मादतम तेन आदतम तजलम अगनि मारुतास चे जरयती आहार परिणामात चे इसने हो ब्रिधिम चे जानते प्रस्तुति स्लोक में ब्रिव जी कहते हैं कि यग्याज के कारण से काकी तज तेन तजलम अदतम ब्रिधि के द्वारा ग्रहन किये गए उस जल को अगनी और वाय जो है पचाते हैं और आहार के पचने से चिकनापन जो है और बन जाता है चिकनापन और भी आहार के पचने से उनमें चिकनापन की जो है ब्रिधि हो जाती है आते साम सर ब्रिःचाराम छेदनम नयो कारेत चतुर मा से बिषे सेन बिना यग्याद कारेत एतेसाम सर्व ब्रिक्षाराम इस प्रकार से काकी यग्याज कारणों बिना एतेसाम सर्व ब्रिक्षाराम छेदनम ना कारे विशे सेंड चतुर मासे नयुकारे भ्रिव की भरतवाजी से काते हैं किया थी यह कि आज कारणों के बिना इन सभी बिख्षों को नहीं कटवाना चाहिए यह तिस आम सर बिख्षा आम छेदनमने इन सभी बिख्षों को कटवाना नहीं चाहिए चतुर माँ से बिसेसे चार महीने बिसेस करके विशेश करके वालसा रित के चार महीनों में निस्चा ही जो है नहीं कटवाना चाहिए एके नाम सुब रिखेण सुब उस्पितेन सुगंदिनाम वासितम वय वनम सर्वे सुपुत्रेन कुलम यथा क्योंकि एक ही फूले हुए सुंदर महत वाले ब्रिक्ष से समस्त बन जो है सुसोबित हो जाता है एक सुंदर फूल से युक्त सुगंध से युक्त ब्रिक्ष से पूरा जंगल जो है क्या हो जाता है समस्त बन जो है सुबंधित हो जाता है जैसे वासितम तह बनं सरवं सुपुत्रेंड कुलम यथा का कि क्योंकि एक ही फूले हुए सुंदरमाक वाले भिक्ष से समस्त बन सुगंदित हो जाता है जैसे एक अच्छे पुत्र के द्वारा समस्त कुल जो है सुगंदित हो जाता है अब इसी पर हम अपनी बानी पर जो है विर्याम देते हैं अगला पार जो है अगले दिन तब तक आप लोगों से जो है गुड़ बाई